Good morning Vestigians, welcome to Vestige Weekly E Knowledge Bites session number 24, जिसमें हम आज बात करेंगे boost immunity with Vestige colostrum. तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। इम्यूनिटी ये एक ऐसा शब्द है जिसकी बात आज हर कोई कर रहा है। हर कोई जान चुका है कि इम्यूनिटी की क्या अहमियत है हमारे जीवन में। तो एक्चुअली इम्यूनिटी होता क्या है? इम्यूनिटी हमारी बॉडी की ऐसी क्षमता है जो कि हमें फॉरेन बॉडीज जैसे कि बैक्टीरिया, वायरस, टॉक्सिक सब्सटेंसेस से प्रोटेक्ट करती है। ये सारे सब्सटेंस अगर हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर जाएं तो किसी ना किसी तरीके से हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। उस नुकसान को कम करने में या उसको बचाने में इम्यूनिटी हमारी मदद करती है। हमारे इम्यूनो सिस्टम का जो जॉब है वो है डेंजरस जर्म्स को पहचानना और उनको बॉडी से बाहर निकालना, इससे पहले कि वो कोई डिसीज या डैमेज कर सके। हमें एक स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी की जरूरत है ताकि हम डिसीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म से हर रोज फाइट कर सकें, हम एक हैप्पी और हेल्दी लाइफ जी सकें, हमें बार-बार डॉक्टर विजिट ना करनी पड़े और हमारे ऊपर मेडिसिन्स का कोई बर्डन ना आए। तो इन सारी चीजों के लिए हमें स्ट्रॉन्ग इम्यूनिटी चाहिए। अब Colostrum, Colostrum एक नेचर का ऐसा गिफ्ट है हमारे लिए जो कि हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में हमारी बहुत मदद कर सकता है। Colostrum एक मिल्की फ्लूइड होता है जो कि सारे मैमल्स जो हैं वो रिलीज करते हैं after giving the birth, before the breast milk. ये बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स का सोर्स है जो कि प्रमोट करता है ग्रोथ को और इन्फेंट्स में डिसीजेस से फाइट करने में भी मदद करता है। ये पूरी जिंदगी के डिफरेंट फेजेस में बहुत सारे फॉर्म्स में कंज्यूम किया जाता है। अडल्ट्स जनरली इसको सप्लीमेंट फॉर्म में कंज्यूम करते हैं। Colostrum बहुत सालों से यूज किया जा रहा है इंडिया में as well as abroad. Ayurveda physicians India के अंदर Colostrum को medicinal as well as spiritual purpose के लिए यूज किया करते थे। एटीन्थ सेंचुरी तक आते आते वेस्टर्न मेडिसिन ने भी, अ, Colostrum के अंदर इंटरेस्ट देना स्टार्ट किया और उसके पोटेंशियल हेल्थ बेनिफिट्स को स्टडी किया, जिसके बाद ये बहुत सारी conditions including immuno system enhancement के लिए प्रिस्क्राइब कर, किया जाने लगा।
जब तक पेनिसिलिन का डेवलपमेंट नहीं हुआ था या फिर और आर्टिफिशियल एंटीबायोटिक्स का डेवलपमेंट नहीं हुआ था, Colostrum बहुत कॉमनली यूज किया जाता था for fighting the bacterial infections. अगर हम Colostrum की कंपोजिशन को देखें तो इसके अंदर तीन तरीके के फैक्टर्स होते हैं। न्यूट्रिशनल फैक्टर्स जिसमें कि प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट्स आते हैं। इम्यूनो फैक्टर्स जैसे कि antibodies, IgA, IgG, lactoferrin, polypeptide, oligosaccharides, और ग्रोथ फैक्टर्स जैसे कि पीडीजीएफ, ईजीएफ। Colostrum आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में बहुत मदद करता है। इसका जो इम्यूनो बूस्टिंग इफेक्ट है वो है because of high concentration of IgA, IgG, जो कि वायरसेस एंड बैक्टीरिया से फाइट करता है। ऐसा पाया गया है स्टडीज के अंदर कि अगर डेली Colostrum का यूज किया जाए तो ये सलाइवा में पाई जाने वाली आईजीए एंटीबॉडी को लगभग 79% तक बढ़ा देता है। और अगर सलाइवा में आईजीए का लेवल ज्यादा हो तो जो बॉडी की एबिलिटी होती है to fight the upper respiratory tract infections वो बढ़ जाती है। Colostrum के अंदर लैक्टोफेरिन भी होता है। लैक्टोफेरिन एक तरीके का प्रोटीन है जो कि देखा गया है कि वो आयरन रिलीज्ड जो ट्रांसफेरिन से होता है उससे बाइंड कर पाता है, जिसके कारण वो वायरस के स्प्रेड को और वायरल अटैक को प्रिवेंट भी कर सकता है और कम भी कर सकता है। तो ये भी आपकी इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा है। Vestige Colostrum की अगर डोज की हम बात करें तो दो कैप्सूल दिन में दो बार, and it is easily available at all the branches, DLCP, mini DLCP and online at the distributor price of 615 rupees. तो Colostrum के ये सारे बेनिफिट्स को देखते हुए सबसे इंपॉर्टेंट जिसमें है कि ये आपकी इम्यूनिटी को बहुत बढ़ाता है। आपको और आपके परिवार को इमीडिएटली Colostrum कंज्यूम करना चाहिए हर रोज। हमें उम्मीद है आपको हमारा आज का Vestige weekly E knowledge bite session पसंद आया होगा। इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। Thank you so much. Wish you wealth.